Welcome back guys to the channel. Thank you all of you for your love and support. आज हम देखेंगे बुलबुल बर्ड की ग्रोथ Day by Day, किस तरह उसने अंडे दिए और किस तरह वो छोटे बच्चों से एक चिड़िया में बदल गई। आज दूसरा दिन है और अब हम देखते हैं घोंसले में। पहले दिन तो सिर्फ एक ही अंडा था घोंसले में, लेकिन आज मुझे दो अंडे दिखे। तो पहले दिन चिड़िया ने एक ही अंडे दिए थे और दूसरे दिन उसने दूसरा अंडा भी दे दिया। और तीसरे दिन जब मैं अंडों को दोबारा देखने आया तो मैंने देखा जो चिड़िया थी वो बैठी हुई थी और उस दिन तीसरा अंडा भी घोंसले में आ गया। एक हफ्ते होते होते चिड़िया लगातार घोंसले के पास आ, आने लगी और वो अंडे पे बैठ के उसको सेती थी ताकि बच्चे जल्दी से उसके अंदर बड़े हो जाएं और अंडा फूट के उसमें से बच्चे निकल जाएं। ये हर साल आती है हमारे घर पे, हमारे यहाँ मनी प्लांट पे ये घोंसला बनाती है। और जिस दिन तेरहवां दिन हुआ, थर्टीन्थ डे के दिन, मैंने देखा कि एक अंडा लगभग लगभग फूट चुका था और उसमें से एक छोटा सा प्यारा सा बुलबुल का बच्चा बाहर आ गया था। वो हिल-डुल नहीं रहा था क्योंकि वो पूरी तरह नहीं निकला था, वो कोशिश कर रहा था बाहर निकलने की। और मैंने थोड़ी देर वेट किया और एक दो घंटे के बाद बच्चा पूरी तरह अंडे से बाहर निकल आया, जैसा कि आप देख सकते हैं। और अभी इसकी आंख नहीं खुली है, ये सिर्फ अभी एक दिन का क्या, अभी एक दो घंटे का। और दो हफ्ते बाद दूसरे दिन ही दूसरा बच्चा भी अंडे से बाहर निकल आया। फिफ्टींथ डे भी मैंने वेट किया कि तीसरा अंडे में से भी बच्चा बाहर निकल आए, लेकिन उस दिन भी बच्चा नहीं निकला। और सोलहवें दिन सिक्सटीन्थ डे पर मैंने देखा कि तीसरा अंडा है ही नहीं घोंसले में, पता नहीं वो कहाँ गया, वो घोंसले में नहीं। अट्ठारहवें दिन तक उन बच्चों की आंखें नहीं खुली थी और मैं डेली आके उनको मैं प्यार से बुलाता था, आवाज़ लगाता था ताकि वो मेरी आवाज़ पहचाने। नाइनटीन्थ डे पे तक आते आते वो चिड़िया के बच्चे मेरी आवाज़ पहचानने लगे थे। मैं जब भी आता तो वो मुंह खोल के खाना मांगने लगते, उनकी आंखें भी खुल गई थी, तो मैंने उनको फ्रूट्स देना शुरू किया। मैं उनके लिए daily daily soft soft fruits लाता था, जैसे वाटरमेलन, केला, एप्पल, पपाया, ताकि वो इजीली खा लें। और मुझे दो तीन दिन लगे उनका विश्वास जीतने में, ताकि वो मेरी आवाज़ पहचाने और खाना खा लें। तीन हफ्ते बीत गए थे और बच्चे मेरे हाथ से खाना खाते थे। मैं जैसे उनको आवाज़ लगाता वो अपना मुंह खोल देते और मैं उनको पपाया खिलाता था। बे, बेसिकली वो ज़्यादातर पपाया ही पसंद करते थे, मुझे रीज़न नहीं पता, लेकिन पपाया बहुत ही चाव से और प्यार से वो लोग खाते थे।
फ्रूट्स के बड़े बड़े टुकड़े खाने में उनको थोड़ी दिक्कत होती थी, इसीलिए मैं उनको छोटे छोटे हिस्सों में लाकर उनको खिलाता था ताकि वो आराम से खा लें। और जैसा कि आप देख सकते हैं, उनको थोड़े बड़े पार्ट्स खाने में या थोड़े बड़े टुकड़े खाने में दिक्कत होती थी, इसीलिए आप कोशिश करें कि आप उनको छोटे छोटे ही फल खिलाएं, छोटे छोटे टुकड़ों में, और वो सॉफ्ट होने चाहिए ताकि वो उनके गले में फंसे ना और वो आराम से उसको लील लें। अगर आप इस चैनल पे नए हैं और आप जानवरों और चिड़ियों के वीडियो देखना पसंद करते हैं तो सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा। बाईसवें दिन तक होते होते चिड़ियों के पंख में बाल आना शुरू हो गए थे, वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होने लगे थे और वो अपनी बड़ी बड़ी आंखों से मुझे देखते थे। वो मुझे पहचान चुके थे कि मैं उनके लिए खाना लाता हूँ। और बेसिकली मैं उनको एक दिन में एक या दो ही बार खाना देता था, बाकी टाइम तो उनकी मम्मी और पापा इनके लिए तरह तरह के कीड़े, तरह तरह के मकोड़े लाते थे ताकि बच्चों की हड्डियाँ और ज़्यादा मजबूत हो। सिर्फ सिर्फ फल और फ्रूट से काम नहीं चलता, फल और फ्रूट सिर्फ विटामिन्स और मिनरल्स देते हैं। तो उनके मम्मी पापा इनके लिए कीड़े लाते थे ताकि इनकी बोन्स और इनके शरीर और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाए, ताकि ये और अच्छे से उड़ सकें और ये मज़बूत हो जाएं। तो इसीलिए वो तरह तरह के कीड़े मकोड़े लाते थे ताकि इनको कैल्शियम भरपूर मात्रा में और प्रोटीन भरपूर मात्रा में मिलती रहे, ताकि इनकी ग्रोथ अच्छी हो, बॉडी डेवलपमेंट अच्छा हो और उनके पंख और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएं। आप सब हमेशा एक चीज़ याद रखिएगा, जब भी चिड़िया अंडे देती है, चाहे जो भी चिड़िया हो, और जब तक उसके बच्चों के शरीर में बाल नहीं आते तो कृपया करके उन ना अंडों को ना उन बच्चों को अपने हाथों से छुएं, क्योंकि ऐसा करने पर चिड़िया अपने बच्चों को घोंसले से गिरा देती है या त्याग देती है। मुझे रीज़न तो नहीं पता है इसका, लेकिन ऐसा करना ठीक नहीं है क्योंकि वो तुरंत घोंसलों से बच्चों को गिरा देती है। तो अंडों को और बच्चों को ना ही छुएं। अब चौबीस दिन बीत गए थे और बच्चों के पंख अच्छे खासे दिख रहे थे, बड़े हो गए थे, उनके शरीर में हर तरफ बाल आ गए थे, वो उड़ने के काबिल हो गए थे। तो मैं उनके लिए वाटरमेलन लाया, लेकिन चौबीसवें दिन उनमें से किसी ने भी कोई भी फ्रूट्स नहीं खाया, ना ही वाटरमेलन खाया, ना ही बनाना खाया। उन्होंने मुझसे खाना खाना बंद कर दिया। पच्चीसवें दिन जब मैं घोंसले पर बच्चों को देखने गया तो मुझे बच्चे नहीं दिखे और उनके मम्मी पापा बहुत ज़्यादा चूचू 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 आवाज़ लगा रहे थे। तो तब मैंने देखा जो उसका पहला बच्चा था वो मेरे गेट पे बैठा हुआ था और पता नहीं क्यों, शायद से वो वेट कर रहा था या वो धन्यवाद बोलने आया था कि हमको खाना खिलाने के लिए। और उस उसको मेरे पे भरोसा था, जैसा कि आप देख सकते हैं। मैं उसको सहला रहा था, प्यार कर रहा था और वो बिना डरे हुए वहीं पर बैठा हुआ था, बेखौफ। देखिए कितना मुस्टंडा हो गया है खा खा के।
और इसको डर नहीं था ज़रा सा मुझ पे भी, क्योंकि ये मुझे पहचानता था, क्योंकि इसने मुझे आँख खोलते ही देखा था। तो अब ये बड़ा हो गया था और इसने अपना उड़ना स्टार्ट कर दिया था। शायद से इसके मम्मी पापा इसको ट्रेनिंग करवा रहे थे और ये मेरे गेट पे मुझे धन्यवाद बोलने आया था। और ये रहा दूसरा बच्चा। दो ही बच्चे थे, एक अंडा तो फूटा नहीं था। तो ये भी तैयार थे भाई साहब उड़ने के लिए। ये थोड़ा घमंडी लग रहे थे, एटीट्यूड में थे। तो आप देख सकते हैं बच्चों की ग्रोथ अच्छी खासी हो गई है। अगर आपको मेरी ये छोटी सी मदद जानवरों के लिए और चिड़ियों के लिए पसंद आई तो please like and subscribe. Thanks.